कि नवश्कार एक्सलेंसीच बंगलादेश के राश्पती अब्दुल हमिज जी प्रजान मंत्री शेख हसेना जी क्रिशी मंत्री डॉक्टर महमत अब्दुर्र रजाग जी मेडम सेख रहाना जी अन्य गणमान्य अतिजिगाण शोनार बंगलादेशेर प्रियो बंदुरा आप सभी का यसने मेरे जीवन के अन्मोल पलो में से एक है मुझे खुशी है कि बंगलादेश की विकास यात्रा के इस अहर्म पड़ाव में आपने मुझे भी शामिल किया आज बंगलादेश का राष्ट्रिय दिवस है तो शाधिनता के पचासवी वर्षगाण भी है इसी साल ही भारत बंगलादेश मैत्री के पचास वर्ष पुरे हो रहे हैं जातिर पिता बंग बंदू शेख मुझमर रहमान की जन्मस्चति का इवर्ष दोनों देशों के सबंदों को और मजबूत कर रहा है एक्सलेंसीज राश्पती अब्दूलहामीज जी प्रदानमंत्री शेख हसिना जी और मंगलादेश के नागरी कोंका मैं आभार प्रगड करता ह। आपने अपने इस गवर्व सालिक्षणों में इस उत्सों में भागिदार बनने के लिए भारत को सप्रेम निमंत्रन दिया मैं सभी भारतियों की तरफ से आप सभी को बंगलादेश के सभी नागरीकों को हार्दिक बढ़ाई देता ह। मैं बंग बंगो शेक मुझुबर रह्मान जी को आदर पुर्वक सद्धान देता हूं जिनोंने बंगलादेश और यहां के लोगों के उनके लिए अपना जीवन नियुचावर कर दिया। हम भारुत वास्यों के लिए गवरों की बात है कि हमेरी शेक मुझुबर रह्मान जी को गांदी शांती सम्मान देने का अउसर मिरा। मैं यहां अभी इस कारकम में भब प्रस्तुदी देने वाले सभी कलाकारों की भी सराना करता हूं। कि बंदुगों मैं आज याद कर रहा हूं बंगलादेश के उन लाखों बेटे बेटियों को जिनों ने अपने देश अपनी भाशा अपनी संस्कृति के लिए अंगिनत अत्याचार सहें। अपना खुन दिया अपनी जिन्दगी दाव पर लगा दी। मैं आज याद कर रहा हूं मुक्ति जुद्धों के सुर्वीरों के। मैं आज याद कर रहा हूं शहीत दिरेंद्र नाद दत्तों को, शिच्छावीत रोफित उतिन एहमत को, भाशा शहीत सलाम, रोफिक, बरकत, जब्बार और शाफियोर जी को। मैं आज भारतिय सेना के उन्वीर जमानों को भी नमन करता हूं, जो मुक्ति जुद्धों में बंगला देश के भाई बहरों के साथ खड़े हुए थे। जिन्होंने मुक्ति जुद्ध में अपना लहू दिया, अपना बलिदान दिया और आजाद मांगला देश के सपने को साकार करने ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। फिल्ड मार्सल, सैम मानेशा, जनरल अरोरा, जनरल जेकर, लांस नाइक अलवर्ट एका, ग्रूप कैप्टन चन्दन सी, कैप्टन मोहन नारेड राव सामंत, ऐसे अंगिलेट, जितने ही वीर हैं, जिनके नित्रुत्व और साहज की कथाएं, हमें प्रेडित करती हैं। बांगा देश सरकार द्वारा, इन वीरों की इस मृति में, आशुक्रोंग में, वार मेमोरियल समर्पित किया गया है। मैं इसके लिए आपका अभार रेक्त करता हूँ, मुझे खुशी है कि मुक्ति जुद्धों में सामील, कई भार के साहिनी, आज विशेश का रूप से, इस कारकम में मेरे साथ उपस्तित भी हैं। बंगला देश के मेरे भाई और बहनों, यहां की लौजवान पीड़ी को, मैं एक और बात याद कराना चाहूंगा, और वह गर्मों के साथ याद दिलाना चाहूंगा। बंगला देश की आज़ादी के लिए संगर्ष में, उस संगर्ष में सामील होना, मेरे जीवन के भी पहले आंदोलोनों में से एक था। मेरी उम्रण 20-22 साल रही होगी, जब मैंने और मेरे कई साथ को ने बंगला देश के लोगों की आज़ादी के लिए सत्यांगर्ष किया था। बंगला देश के आज़ादी के समर्थन में तब मैंने गिरपता नहीं भी दी थी और जेल जाने का उसर भी आया था। यानि बंगला देश की आज़ादी के लिए जितनी तड़प इधर थी उतनी ही तड़प उधर भी थी। यहां पाकिस्तकान की सेना ने जो जदन्य अप्राज और अध्याचार किये वो तस्विरें विच्छित करती थी। कई दिन तक सोने नहीं देती थी। गोविल्दो हंदर जी ने कहा था। एक शागोर रोक्तेर बिनिमोये बांगलार शाधिनोंता आनले जहरा। आमरा तोमा देर भूल बोना। यानि जिनोंने अपने रत के सागर से बंगला देश को आजाधी जलाई। हम उन्हें भूलेंगे नहीं। हम उन्हें भूलेंगे नहीं। बंदुगोर्ण एक निरंकुत सरकार अपने ही नागरीपों का जन सम्हार कर रही थी। उनकी भाशा, उनकी आवाज, उनकी पहचान को कुचल रही थी। आपरेशन सर्च लाइट की उस कुरूरता को दमन और अत्याचार के बारे में विश्व में उत्री चर्चा नहीं की है जितनी उसकी चर्चा होनी चाहिए। बंदुगों इन सकते बीच यहां के लोगों और अंभार्तियों के लिए आशा की किरन थे। बंग बंदु सेख मुझिबुर रमान। बंग बंदु के होसले ने उनके नेत्रुत्व ने यह तैय कर दिया था कि कोई भी ताकत, कोई भी ताकत बंगलादेश को गुलाम नहीं रख सकती। बंग बंदुन एलान किया था एबारेर, एबारेर संग्राम, आमादेर मुक्तिर संग्राम, एबारेर संग्राम, साजिनोतार संग्राम, इस बार संग्राम मुक्ति के लिए है, इस बार संग्राम आजादि के लिए है, उनके नित्रतों में यहां के सामान निमान भी पुरुष हो यस्त्री हो, किसान, नवजवार, जिक्चर, कामगा, सब एक साथ आकर मुक्ति वाहिनी बन गई और इसलिए आद का यह उसर, मुझी पॉर्षे, बॉंग बन्दू के वीजन, उनके आदर्शों, उनके सांस को याद करने का भी दीन है यह समय चिरोवित्रोही, चिरोवित्रोही को मुक्ति जुद्धों की भावना को फिर से याद करने का समय है बंदूगों, बांगलादेश के स्वाधिंता धंगराम को भारत के कौने कौने से, हर पार्टी से, समाज के हर वर्ग से, समर्थन प्राप्त था तत्कालिन प्रधान मत्री, स्रीमती इद्रा गांदी जी के प्रयास और उनकी महत्वप्रून भूमी का सर्वविजित है उसी दोर में, 6 दिसम्बर 1971 को, अटल भी हरिवाध पाईजी ने कहा था, हम न केवल मुक्ति संग्राम में अपने जीवन की आहूती देने वालों के साथ लड़ रहे हैं, लिकिन हम इतिहास को एक नई दिशा देने का भी प्रयात न कर रहे हैं आज मांगला देश में अपनी आजादी के लिए लड़ने वालों और भारतिये जवानों का रख साथ साथ बहरा है, यह रखता ऐसे समंदों का निरमार करेगा, जो किसी भी दमाव से तूटेंगे नहीं, जो किसी भी कुट निती की का शिकार नहीं बनेंगे हमारे पुर्व राश्पती प्रणव मुखर जीजें प्रणवता ने कहा था, बॉंग बंदू को उन्होंने एक टारलेस स्टेश्मेंट कहा था, उन्होंने कहा था, कि सेख मुझमिर रह्मान का जीवन, धैरिया, प्रतिवत्यता और आत्मसयम का प्रतीख है, बंदूगोन ये एक सुखत सेयोग है कि मंगला देश के आजाजी के 50 वर्ष और भारत की आजाजी के 75 वर्ष का पड़ाव एक साथ ही आया है, हम दोनों ही देशों के लिए, 21 सदी में, अगले 25 वर्षों की आत्रा, बहुत ही महत्पकुन है, हमारी विरासत भी साजी है, हमारा विकाद भी साजा है, हमारे लक्स भी साजे है, हमारी चुनोतियां भी साजी है, हमें याद रखना है कि व्यापार और उद्योग में जहां अमारे लिए एक जैसी संभावना है तो आतंकवाद जैसे समान खत्रे भी है जो सोच और सक्तियां इस प्रकार की अमानविय घट्नाओं को अंजाब देती है वो अब भी सक्रिय है हमें उनसे सावधान भी रहना चाहिए और उनसे मुकाबला करने के लिए संगठित भी रहना होगा हम दोनों ही देशों के पास लोग तंत्र की ताकत है आगे बढ़ने का स्पस्त भीजन है भारत और मंगला देश एक साथ बिलकर आगे बढ़े इस पूरे छेत्र के विकात के लिए उतना ही जरूरी है और इसलिए आज भारत और मंगला देश दोनों ही देशों की सरकारे इस सम्वेदन सिर्था को समझ कर इस दिशा में सार्थक प्रयास कर रही हमने दिखा दिया है कि आपसी विश्वास और सयोग से हर एक समाधान हो सकता है हमारा लैंड बाउंडरी अगिरिमेंट भी इसी का गवाह है कोरोना के इस कालखन में भी दोनों देशों के बीच बहतरीन तानमेल रहा है हमने सार कोविट फंड के स्ताप्रा में सयोग किया अपने हिूमन रिसोर्स की ट्रेनिंग में सयोग किया भारत को इस बात की बहुत खुशी है कि मेड इन इंडिया वैक्षिन्स बंगला देश के हमारे बहनों और भाईयों के काम आ रही है कि मुझे आध है वो तस्वीरें जबी साथ 26 जन्वरी को भारत के गणतंत्र दीवस पर बांगला देश आम फोर्सिस के कि ट्राइ सर्विस कंटिजन्ट ने शोनो एक्टी शोनो एक्टीर मुझी बोरेर थेके इस धून पर दिल्ली में परेड की थे भारत और मंगला देश का भविश सद्भाव भरे आप विश्वा आपसी विश्वाव भरे ऐसे ही अंगरित पलों का इंतजार कर रहा है साथ यो भारत बंगला देश के समंदों को मजबूत करने के लिए दोनों ही देशों के यूथ में बहतर कनेक्ट की भी उतना ही आवश्चक है भारत बंगला देश समंदों के पचास वर्ष के अवसर पर मैं बंगला देश के पचास एंट्रप्रिनर्स को भारत आमंत्रित करना चाहूंगा ये भारत आएं हमारे स्टांट आप और इरोवेशन एकोसिस्टिंस से जुड़े वेंचर केपिटालिस से मुलाकात करे हम भी उनसे सिखेंगे उन्हें भी सिखने का अवसर मिलेगा मैं इसके साथ साथ बंगला देश के युवाओं के लिए सुबर्नो जेंती स्कॉलर्शिप की गोशना भी कर रहा हूँ साथियों बंग बंदु सेख भुजीबर रह्मान जी ने कहा था बंगला देश इतिहां से शाधिन राष्टरों हिसे बेटिके ठाक बे बंगला के दाविये राखते पारे एमोन कोनों शक्ति नए बंगला देश स्वाधिन होकर रहेगा देश किसी में इतनी शक्ति नहीं है कि बंगलादेश को दबा करके रख सके बंग बंदू का ये उद्गोश बंगलादेश के अस्तित्व का विरोज करने वालों को चेतावनी भी थी और बंगलादेश के सामर्थ पर विश्वाद भी था मुझे खुशी है कि सेख हसिनाजी के नेत्रुतों में बंगलादेश दुनिया में अपना दम खम दिखा रहा है जिन लोगों को बंगलादेश के निर्मान पर इतराथ था जिन लोगों को बंगलादेश के अस्तित्व पर अशिक्का थी उन्हें बंगलादेश ने गवलत किया है कि साथ्यों हमारे साथ काजी नजरों इसलाम और गुर्देव रविनराथ ठाकुर की समान विरासत की प्रेना है गुर्देव ने कहा था काल नहीं आमा देर हादे कारा कारी को रेताई शबे मिले देरी कारोन ही शहे को भूब यानि हमारे पास गवाने के लिए समय नहीं है हमारे पास बढ़लाव के लिए आगे बढ़ना ही होगा अब हम और देर नहीं कर सकते हैं ये बार भारत और बंगलादेश दोनों पर समान रुपसे लागू होती है अपने करोड़ों लोगों के लिए उनके भविश्य के लिए गरीवी के खिलाप हमारे युद्ध के लिए आतन के खिलाप लड़ाई के लिए हमारे लक्ष एक है इसलिए हमारे प्रयाद भी इसी तरह एक जुड़ होने चाहिए मुझे विश्वास है भारत बंगलादेश मिलकर तेज गती से प्रगति करेई हैं मैं एक बार फिर इस पामन परवपर बंगलादेश के सभी नागरिकों को अनेक अनेक सुबकामनाई देता हूँ और रिदे से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ भारोत बंगलादेश मौइतरी चिरोजी भी हो इनी सुबकामनाओं के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ जोई बंगला जोई हिन आंतुरिक धन्यवाद